कैसे हैं आप सब लोग सलाम दुआ और बाकी दूसरी चीज़े करने का वक्त नहीं है एक ऐसी चीज़ आप लोग को बतानी है कि जिसकी वज़े से बहुत बड़े बड़े मसले हो सकते हैं मेरे साथ अज बहुत ही बड़ा वाकिया हुआ है वो यह हुआ है कि मैं टैलनौर के ओफिस गई ती अपने किसी काम के लिए मेरे पैकेज का मसला था तुम आपे आई महीं मैने पूश लिया अभी मेरे आम कितनी सिम नहीं इह नहीं निकला है अब हीने है तो इसम वज़ेस तो आपकी अभी निकलिये पहले मैंने यूच्छा बड़ाई बोला अभी ठीक नहीं हो रहा आप इसको सही से करें ये वो तो उन्होंने तो कुछ नहीं कर रहा उन्होंने बोला बिल्कुल उन्होंने किया है तो जैसे ही महां से निकले तो हम मेरे हजबन मुझे ले गए F.I.R कटवाने मैंने का रुख जो पहले उस बंदे के पास चलते हैं बाबा कम्यूनिकेशन करके डिफेंस फ्यू फेस टू में जो पर उनकी शॉप है उनके पास गए तो कह रहे हाँ वो असल में जब आपकी अवैसे पास पहली की एजी पैसे या की सीज की लिए वेरिफिकेशन कराते न तो सिम निकालना जुरूरी होता था इनको मैंने बोला भाई मेरी बात सुने हम आपको जाहिल लगते हैं वो पागल आपको लगते यह थायने चली जाए तो वो उन्हों पकड़ा मेरे हज़रे ने और वो वापस लेकर आ गए अब हम रात में लीगल एक्शन लेंगे F.I.R. कटवाएंगे इनके नाम की और प्रॉपर जो भी होगा मैं आपको बताऊंगी साइबर क्राइम में भी इनकी कंप्लेंड जो होनी चाहिए क्योंकि ये बहुत बड़ा क्राइम है अब मेरे सेम इनोंने पता नहीं किसको दी क्या किया कोई बंदा किसी को ब्लैक्मिल करे कुछ भी करे मुझसे जवाब देंगे ना जब कंप्लेंड होगी तो वो बोलेंगे ना बीबी आपका थम लगावा है आपकी सेम आपको होश ही नहीं है तो सिर्फ हैस मैसेज में आप लोग को ये कहना चाहती हूँ कि खुदा के लिए अपने करीबी जगाओं के लिए अपने करीबी जो भी आपकी सेम है ना टैलिन और आज ओंग ये जैज है जो भी वाँ जाएं अपने नाम की सिम पूछें किती सेम आपके नाम पे चल रही ह और सब लोग जाके वेरिफाइ करवाएं कि आप लोग के नाम पे कितनी सेमे चल रही है क्योंकि ये तो इन्होंने क्राइम बना लिए जमने चार पांच लोगों से बात की तो उन्होंने बता है हां ऐसा होता है हमें तो नहीं पता था तो खयाल रखें अपना दूसरों का अब इस वीडियो को जादर से जादर शेयर करें ताकि किसी घरीब के साथ ऐसा ना हो हमने तो फिर भी हन थोड़े बहुत पड़े लिखे लोगे हमें पता हैं दूसरे कई सारे लोगें जिसे रहें अपना खयाल रखें अपने प्यारों का ख characteristics और बचें ऐसे लोगों से मा प्रवास्वास्ट टो